गुड मॉर्णिंग एब्रीबन स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कैश लाइवी दीब मैं सो फ्रेंड्स मुझे जाना है आज पार्टी में और पार्टी में जाने से पहले मैंने अपने स्किन के लिए बनाया है यह हूमेट ब्लीच जो कि मैं यहाँ पे अपलाय कर रहे हूँ जहां दोस्तो आज कल शादी और पार्टी में जाने से पहले हमें ब्यूटी पालर जाना पड़ता है और कई तरह की चीज़े हमें अपने फेस पे अपलाय करने पड़ती है ताकि हम सबसे सुन्दर दिखे बड़ सूचिए जरा अगर घर में ही हमें यह सारी चीज़े हम बना के रेडी कर लें तो हमें पैसे बचाने के साथ साथ हम अपनी स्किन के लिए भी कुछ अच्छा सा कर सकते हैं अपने घर में बहुत ही कम खर्चों से तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने DIY होम मेट ब्लीच रेडी किया है अपनी स्किन के लिए जो की काफी एफेक्टिव है 100% इसका रिजल्ट है और यह अगर आप एक बार लगा लो और लगाने के बाद आप कहीं पार्टी में जाओ तो 100% मैं शूर हूँ कि सब आप से जरूर पूछेंगे कि कौन सा फेशल आपने कराया हुआ है तो चलिए फिर मैं बताती हूँ कि मैंने यह हूम मेट ब्लीच कैसे तयार किया है इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो चीजे ली है वो है आधा कटा हुआ खीरा और साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है आलू जिसको मैंने छील लिया है और छील के वाश कर लिया है खीरे को मैंने चीला नहीं है ऐसे ही मैंने लिया हुआ है तो ये मैंने आधा आलू और आधा यहाँ खीरा लिया हुआ है अब इन दोनों को मैं ग्रेट कर लूँगी क्योंकि मुझे इसका चाहिए जूस फ्रेश जूस चाहिए खेरे और आलू का जिससे मैं बनाने वाली हूँ ब्लीच और ये ब्लीच अगर आप अपलाई करते हैं अपनी स्किन पे जैसा मैंने अभी पहले ही बियोला कि जरूर कि आपने कौन ता फेशिल कराया है तो इसको आप जरूर एक बार अपलाई कीजेगा अपने स्किन पे तो यहां पे मैं ग्रेट कर लेती हूँ और जब हम घर में ही ये सारी चीजे बना ले तो फिर इसके लिए पैसे खर्च करने की क्या जूरत है जब घर के ही किचन में इ तो देखें यहां पे मैंने घीरे को ग्रेट किया साथ ही साथ मैं अब आलो को ग्रेट कर रही हूँ इन दोनों को ग्रेट करके अब मैं क्या करूंगी इसको मैं छान लोंगी ताकि जो इसका रस है मुझे मिल जाए फ्रेश जूस इसका चाहिए मुझे यह दिखिए मैंने इसी चाय चैननी जिससे चानते न चाय उसमें डालके इसका रस निकाल लिया है और बहुत ही जादा जितना हमें चाहिए अच्छी क्वांटिटी में हमें फ्रेश जूस मिल चुका है और बस ये दो में इंग्रिडियंट है इसके साथी साथ इसका जो एक इंग्रिडियंट है वो काफी ज़रूरी है होना उसका तो इहां देखिए मैंने इन दोनों का रस ले लिया है और अब इसमें जो next चीज जानी है वो है rose water rose water optional है अगर आपके पास है तो आप use कीजेगा otherwise skip कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पे rose water use कर रही हूँ तो एक चमच मैं यहां पे rose water ले रही हूँ साथी जो next है वो है aloe vera gel aloe vera gel जरूरी है इसको skip करने की जरूरत नहीं है यह जरूर अपलाई कीजेगा डालिएगा इसमें add कीजेगा यह भी मैंने एक चमच के करीब लिया हुआ है इन तीनों चीजों को अच्छे से sorry चार चीजों को अच्छे से फेंट के mix कर लेंगे और जो main है वो है यहाँ पे rice floor यानी की चावल का आटा यह सबसे main ingredient है यह जरूरी है इसमें अगर यह नहीं है आपके पास तो फिर यह bleach आप नहीं बना पाएंगे यह सबसे ज़्यादा जरूरी है तो यह जो ingredient है इसका main है तो इसको जरूर रख यह होना ही चाहिए इसके बिना आप यह bleach नहीं बना सकते हैं तो लीजे देखे इसने मुझे थोड़ा सा और rice floor एड़ करना है ताकि जो इसकी consistency है थोड़ी सी ठिक हो जाए तो यहाँ पर मैंने एक चमच के करीब और ले लिया है और पस अब इसको हम mix करके एक बहुत स्मूद सा battery रेड़ी हो जाएगा यह देखे बस इनी चार पांच चीजों से मिलाके बना है यह DIY homemade bleach जो की आपको result देगा जो हम beauty parlor में लगाते हैं उससे कई गुना जादा और सबसे बड़ी बात तो यह है कि निखार के साथ साथ यह हमारे चेहरे को खराब भी नहीं करेगा क्योंकि हम बहुत जादा अगर chemical वाली चीज़े यूज करते हैं तो उससे skin का जो skin की जो life है वो बहुत कम हो जाती है तो यह जो है natural bleach जिसे आप घर में बना सकते हैं और यह आपको बहुत ही सुन्दर सा निखार देगा आपके चेहरे को तो शादी पार्टी में जाने से पहले बस एक बार अप्लाई कर लिजे इसको तो देखिए अब मैं अप्लाई करके दिखाती हूँ इसका result तो यह देखिए मैंने इसको लगा के पांच से दस मिनट रखा और मैंने वाश कर लिया और देखिए क्या स्किन की जो रंगत है बिल्कुल चेंज हो गई है तो आप भी जरूर इसको एक बार बना के ट्राइ किजेगा और कैसी लगी वीडियो जरूर बताएगा अगर अच कियर